Hello friends, welcome to my channel Friends, आज में रिवीव शेयर करने वाले हूं ममाच राइस हैर ओयल with rice bran and coconut oil for damage repair Friends, इस हैर ओयल को यूज करते वे मुझे एप्रॉक्स 1 मन्द हो चुका है और आज में आप लोगों के साथ मेरा औरनेस रिवीव शेयर करने वाले हूं इस हैर ओयल को लेकर और friends, यह hair oil, mineral oil and silicon free है, dermatologically tested है और suitable है, all hair types के लिए और both men and women, जिनके इस 15 years या उससे एवाव है, इसको यूज कर सकते हैं, चलिए, अब मैं आपको इसको open करके भीखाते हूँ, यह colorless है, आप देख पा रहे होंगे, और friends, यह non sticky है, बिल्कुल भी चिप चिप नहीं होती है, इस hair oil से, और इसकी जो fragrance है, वो मुझे काफी अठी लगती है, बहुत ही mild fragrance है इसकी, और मैं इसको as a hair serum भी use कर लेती हूँ, आपको simply इसकी थोड़ी सी quantity लेनी है, और इस तरीके से अपने हाथों को rub करना है, और अपने बालों को दो section में divide करना है, और फिर आप इसे अपने hair length में apply कर ले, सो मेरे लिए as a hair serum भी ये hair oil काम करता है, बट अगर आपके बाल बहुत जादा oily है, तो आप skip करें, आप इसको as a hair serum यूज़ ना करें, और अगर आपके बाल बहुत जादा dry है, या फिर dry है, तो आप इसे as a hair serum भी use कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, अभी मेरे hair, सो मैं इसे as a hair serum भी use करते हूँ, इसके चुमेन इंग्रीडियन है, वो है rice bran and coconut oil, और full ingredient list इसके बैक में दी गई है, इसमें ब्रंगराज एक्स्ट्रेक्ट है, आमला एक्स्ट्रेक्ट है, ब्रहमी एक्स्ट्रेक्ट है, आमेंड ओल है, कैस्टर ओल, कॉक्वनेट ओल, वाइ और हमारे बाल जो damage हो जाते है, damage hair को repair करता है, hair brackets को control करता है, और इसमें coconut oil है, coconut oil हमारे बालों से dryness को दूर करता है, हमारे बालों को thick बनाता है, और soft smooth subble बनाता है, बालों को manageable बनाता है, और इसमें almond oil है, almond oil भी हमारे बालों को damage होने से protect करता है, और बालों को soft smooth बनाता है, hair fall को control करता है hair brackets नहीं होने देता almond oil और इसमें है vitamin E vitamin E हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है वो भी हमारे बालों को moisturize रखता है उनको nourishment देता है और इसमें castor oil है castor oil हमारे scalp में जो blood circulation होता है उसको improve करता है हमारे hair growth को promote करता है और हमारे बालों को thick बनाता है so यह जो hair oil है मैं इसे one month से use कर रही हूँ यह मुझे काफी अच्छा लगा है मैं इसे two way में use करते हूँ एक तो as a hair oil और एक as a hair serum जैसा कि मैंने अभी आपको बताए क्योंकि मेरे बाल बहुत ज्यादा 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 है तो मैं इसे as a hair serum भी यूज़ कर लेते हूँ यह एक तो non sticky है यह मुझे इसलिए अच्छा लगा है बिल्कुल भी चिप चिप फिल नहीं होती है और जब इसको बालों में यूज़ करते है क्योंकि मुझे फिर कमेंट मिलते है बहुत सारे कि हमें पता है कि hair oil कैसे अपलाई करना है आपको इसे अपनी scalp में और hair length में अपलाई करना है और आपको इसे minimum 2 hours के लिए रखना है और maximum आपको इसे overnight रखना है दो दिन के लिए तीन दिन के लिए एक हफते के लिए लगा कर इसे नहीं रखना है क्योंकि उससे भी आपको benefit वही मिलते है और अगर आप इसको ज्यादा लंबे टाइम तक लगा कर रखते हैं तो आप कहीं भार जाते हैं तो डस्ट वगेरा आपके hair पे स्टेक हो जाती है और वह आपके बालों को डैमेज करती है तो याद रहें minimum 2 hours और maximum आपको इसे overnight रखना है उससे जादा hair oil को आपको अपने बालों में नहीं रखना है और आप अगर बाल बहुत जादा dry है बहुत जादा dry है या फिर नॉर्मल भी है तो आप इसे as a hair serum भी use करते है तो आपको इसके minimum one drop लेनी है minimum one drop लेनी है maximum two drop लेनी है मैं भी confused हो जाते हूं बताते टाइम यह hair oil मुझे काफी अच्छा लगा है इसके result मुझे पसंद आए है यह आपके hair fall को control करता है और आपके बालो में जो split ends होते है अगर आप इसको continue use करते है तो वो split ends नहीं होते है आपके बालो में और आप जब इस hair oil को यूज करते है तो आपको इसे minimum two bar यूज करना है और maximum three bar use करना है week में यह भी comment आता है किम week में कितनी बार यूज करें और friends आपको पता है कि जब damaged hair को repair करता है, hair fall control हो जाता है, hair brackets control हो जाता है तो hair growth तो अपने आप ही start हो जाती है, so ये आपकी hair growth को भी promote करता है, so ये hair oil मुझे काफी अच्छा लगा है, मुझे इसके result पसंद आई है, और definitely मैं इसको repurchase करने वाली हूँ, अगर आप भी इस hair oil को purchase करना चाहते है, इसको try देना चाहते है, तो मैंने इसका link निचे description box में डाल दिया है, आप वहां से check out कर लेना, और हाँ friends, mama art website पर जाकर आप product को purchase कीजिए, और वहां पर mama 20 core डालेंगी, तो आपको 20% off मिलता है, तो आप 20% off वाला benefits उठाएं, और mama art की product है, उनको directly mama art website पर ज कमेंटों शेयर कर दीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए है, तो चैनल को भी subscribe कर दीजिए, और पासी में एक bell icon है, उसको भी press कर दीजिए, ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो की notification आपको मिल सके, चलिए, अब मैं मिलती हूँ, आप लोगों से मेरे next व